असलालेकूम, आज हम बना रहे हैं सिंधी बिर्यानी सिंधी बिर्यानी बनाने के लिए आप कुछ आइगे होगा जीरा, चिकन, आलू, हरदनिया, पुदीना, दही, प्यास, टिमाटर, लीमो, आलू बुखारे, नमक, चावल, साबुद गरम मसाले, लाल मेश, पिसावा दनिया, जर्दे का रंग, लहसर आलू बुखारे के बीज निकाल कर उसे बिल्कुल बारीग चोप कर लेजे हरदनिया और पुदीना को बारीग बारीग चोप कर लेजे कटावा हरा धनिया पुदीना आलो बुखारे और हरी मिर्चों को एक साथ मिला लेजे को बीच में से काट कर ये सारा आमेजा उसके अंदर मिक्स कर दीजे उसमें से आदा बाखी रहने दें को एक रहने आदा दो चिकन को ऊपर से तिक्के के कट लगा कर उसमें भी आमेजा डाल दीजिए हुआ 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 है दही में लाल मिर्श, हल्दी, पिसवा जीरा और जर्दे का रंग मिलाकर अच्छी तरह से उसको मिक्स कर लेजे एक देख्ची में पानी के साथ नमक और साबुद गरम मसाला डाल के उसे उबाल आने दें जब उबाल आ जाए तो भीगेवे चावल उसमें डाल कर चावलों को उबाल ले एक दूसरी देख्ची में तेल जाल कर और उसमें दो प्यास बारीक कटीवी डाले और उसको हलका गुलाबी होने तक फ्राई करें प्यास गुलाबी हो तो देख्ची के अंदर स्टाफ चेकन डालें साथ में पांच छे जवे लैसन के बारीक चॉप करके डाल दीजिए उसके साथ दो आलू क्यूब्स कटेवे दो सितीन टेमाटर जीरा पांच से छे आलू बुखारे डाल दीजिए और उसको ढांबते हैं एक कड़ाई में तेल गरम करें और साफ कियावा और धुलावा धनिया उसमें डालें और उसको सख्त होने तक क्रिस्प होने तक अच्छी तरह से पकाएं जब आप देखिए कि धनिया क्रिस्प हो गिया है तो उसको एक प्लेट पे निकाल लें और उसको पहुंए भागशे किती हैं कर दो कर दो कर देख्ची में आदे उबलेवे चावल डाल दें और उसको अच्छी तरह से पहला लें उसके उपर दही का आमेज़ा जो आपने बना कर रखा है उसको आदा अच्छी तरह से पहला दें उसके उपर स्टफ चिकन और उसकी ग्रेवी को पहला दीजिए और लीमों के खतले चारों तरफ पहला के उपर बचावा हरा मसाला चड़क दें फिर दुबारा से दहीं का आमेजा जो बच गिया है वो उसके पहला के और बकाया चावल उसके डाल दें और उसको दम पर रख दें कि कि अज़के बचल रख एसे कर एdsatanशिक साथ रुब कि बचल खें लाद़ Jaaika कि वह थेता है तामें रखmaदशा से कर दो दो पनी этогоמשло फारों जाल इंके बड़ए़्शा और गल शो कि अबडा़ चार्व दो शर्खे जब आप लाल प्याज्ट यह आपकर प्रेह को हैं यह जर निकालने के टाइम पर आपने पहले बिर्यानी निकाली है उपर स्टफ चिकन रखा और उपर लाल प्यास और हरा धनिया जो आपने तल के रखा वा था वो छड़क के और उसको फिर आप राइते और कचुमर के साथ सर्फ कीजें और उसके रखा नजड़क के डाइते बरा उसके खने